Hi guys, I am Jagveer Shokan और आप सभी लोगों का हमारे प्यारे से चैनल Hindi Bolegi पर प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि फिल्मों में बिना मौसम के बारिश कैसे होती है, फिल्मों में बिजली कैसे कड़कती है और फिल्मों में तूफान कैसे लाए जाते हैं। दोस्तों, फिल्मों में कई सॉन्ग और कई सीन ऐसे होते हैं जिनको फिल्माने के लिए उनमें बारिश करनी पड़ती है, तूफान चलाना पड़ता है और बिजली भी कड़काई जाती है। तो दोस्तों, चलिए आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको लाइव दिखाते हैं कि फिल्मों में ये नकली बारिश और नकली तूफान और नकली बिजली कैसे लाई जाती है। लेकिन उससे पहले आप लोगों से हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी यूनिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले और फ्री में देखने को मिलती रहे।
फिल्मों में कई सॉन्ग और कई सीन ऐसे होते हैं जिनमें हीरो हीरोइन बारिश में खड़े होकर एक दूसरे के साथ रोमांस करते हैं या डांस करते हैं। फिल्मों में बिना मौसम की नकली बारिश लाने के लिए फिल्मों वाले रेन मशीन का सेटअप लगाते हैं, जिसमें एक बड़ा सा टैंक पानी से भरा जाता है। उस टैंक से पंप या बड़ी मोटर द्वारा पानी अलग-अलग लोकेशन पर मौजूद फाउंटेन या फुहारों तक पहुंचाया जाता है। इस फाउंटेन में वाल्व लगी होती है जिसको खोलने से तेज बारिश की तरह छोटी-छोटी बूंदें हीरो हीरोइन पर पड़ती रहती हैं और बारिश का सीन शूट कर लिया जाता है। इस सीन को बिल्कुल असली बनाने के लिए फिल्मों वाले बिजली भी कड़काते हैं और नकली की बिजली पैदा करने के लिए शूट पर खड़ा हुआ व्यक्ति दो वेल्डिंग मशीन की मदद से बिजली पैदा करता है। दो वेल्डिंग मशीन की टॉर्च को आपस में टकराने से तेज चिंगारी पैदा होती है और असली बिजली जैसी कड़कड़ाहट की आवाज निकलती है। इस सीन को भी कैमरे से सही मौके पर शूट कर लिया जाता है। और जब तेज बिजली और बारिश के साथ तूफान का सीन भी क्रिएट करना होता है तो बड़े-बड़े पंखे शूट पर लाकर खड़े कर दिए जाते हैं और उनको चलाकर तेज हवा वाला सीन भी शूट कर लिया जाता है। इसके अलावा आजकल वीएफएक्स और क्रोमा टेक्निक की मदद से भी हवा और बिजली के नकली सीन क्रिएट करके एडिटिंग की मदद से बारिश की शूटिंग वाले सीन में जोड़ दिए जाते हैं। तो दोस्तों, देखा ना आपने फिल्मों में कितनी आसानी से नकली बारिश, नकली बिजली और नकली तूफान वाले सीन बनाए जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये यूनिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।